पार्शल करलर टेस्ट पेड़ की शम्ता और सेहन शक्ती को मापता है इस टेस्ट को करने के लिए सम्तल, साफ और गद्देदार सतह के साथ 6 इंच की दो समनांतर स्ट्रिप्स की जरूरत होती है प्रति भागी गद्देदार सम्तल साफ सतह पर लिटेगा उसके घुटने साथ डिगरी के कोड़ पर दोनों बाजू बगल में और हथेलियां नीचे की ओर फूनी चाहिए प्रति भागी अपने उपर के शरीर को मैदान से कम से कम 6 इंच उपर उठा कर जिसे करल अप्स कहा जाता है लाएगा उस दौरान उसके हाथ जमीन पर ही रहेंगे और फिर वो अपनी मूल अवस्था में वापस आ जाएगा जैसे ही प्रति भागी टेस्ट लेने के लिए तयार हो जाए स्टार्ट टाइमर बटन दबाएं प्रति भागी को सुझाव दिया जाता है कि टेस्ट के दौरान सांस लेने की गती सामाने रहे 30 सेकंड में किये गए अधितम करलर्च की संख्या को रिकॉर्ड किया जाता है